तो आज की इस वीडियो में हम लोग एक बेहतरीन सा सवाल को यहाँ पे देखेंगे। हमें इस प्रश्न में केवल कारण बताना है। यदि ऐसा प्रश्न में है तो इसके कारण को बताना है। ऊपर में जैसा आप देख रहे हैं कि karan batawo, रीजन को बताना है। और प्रश्न देखिए क्या है, भारत कपास का आयात एवं निर्यात दोनों करता है। यानी कारण बताना है कि भारत जो है कपास का आयात भी करता है, निर्यात भी करता है, तो कैसे करता है। अब देखिए, आयात का मतलब यह हुआ जब भारत, आयात का मतलब समझिए, आयात का मतलब हुआ जब भारत किसी दूसरे देश से वस्तुओं को अपने देश में, भारत में मंगाएगा, भारत में लेकर के आएगा किसी दूसरे देश के वस्तुओं को, तो उसको बोलते हैं आयात। और निर्यात का मतलब यह हुआ कि जब भारत किसी दूसरे देश में वस्तु को भेजेगा, निर्यात का मतलब क्या, किसी दूसरे देश में भेजेंगे वस्तु को तो उसको निर्यात बोलेंगे। अब बात यहां पे ये समझ में नहीं आ रहा है कि कपास को चाहे तो हम किसी दूसरे देश से मंगा सकते हैं, आयात कर सकते हैं, या नहीं तो क्या निर्यात कर सकते हैं, लेकिन दोनों एक साथ कैसे होगा। हम यानी कपास को किसी दूसरे देश से आयात करते हैं, मतलब मंगाते भी हैं और किसी दूसरे देश में भेजते भी हैं, निर्यात भी करते हैं, ये कैसे हो रहा है। अब बात तो दो ही हो सकता है ना कि कपास मेरे पास खूब ज़्यादा हो सकता है या मेरे पास कपास थोड़ा सा कम हो सकता है। यदि हम लोग का देश में कपास का उत्पादन अधिक होगा तो हम निर्यात करेंगे, यदि कम होगा तो क्या करेंगे, किसी दूसरे देश से अपने देश में मंगाएंगे, आयात करेंगे उसका। ज़्यादा होगा तो निर्यात कर सकते हैं, किसी दूसरे देश में भेज सकते हैं। लेकिन ये दोनों एक साथ कैसे हो रहा है, इस बात को समझिए। देखिए, भारत में जो कपास होता है ना, उसका लंबाई ज़्यादा नहीं होता है, यानी ये कम लंबाई वाला कपास भारत में इसका उत्पादन होता है और ये काफ़ी ज़्यादा मात्रा में होता है, तो इन कपासों का हम निर्यात कर देते हैं, किसी दूसरे देश में भेज देते हैं। लेकिन हमारे देश में जो लंबे रेशे वाले कपास हैं उसका उत्पादन नहीं के बराबर होता है, तो इन कपासों को हमें किसी दूसरे देश से आयात करना पड़ता है, मंगाना पड़ता है। यानी छोटे लंबाई का बहुत ज़्यादा हो रहा है तो दूसरे देश में निर्यात कर रहे हैं, भेज रहे हैं, और लंबे रेशे का यहाँ पे कमी है अपने देश में तो किसी दूसरे देश से हम अपने देश में मंगाते हैं। इसलिए भारत कपास का आयात भी करता है, निर्यात भी करता है।
यहाँ पे देखिए उत्तर में, भारत विश्व का एक प्रमुख कपास उत्पादक देश है। कैसा? उत्पादक का मतलब उत्पादन करने वाला, यानी भारत विश्व का एक ऐसा देश है जो बहुत बड़े मात्रा में कपास का उत्पादन करता है, कपास का पैदावार करता है। लेकिन यहाँ पे एक टेक्निकल प्रॉब्लम है, उसको समझिए। यहाँ क्या है, लेकिन यहाँ प्रमुख रूप से छोटे रेशे, कैसे? छोटे रेशे, यानी कपास जो होता है वो रेशेदार होता है, तो छोटे रेशे वाले कपास का उत्पादन होता है। भारत में कौन सा? छोटे रेशे वाले कपास का उत्पादन होता है। अब देखिए, ऐसे में भारत यहाँ उत्पादित छोटे रेशे वाले कपास का निर्यात करता है, मतलब किसी दूसरे देश में भेज देता है इन छोटे रेशे वालों का, रेशे वाले कपास का, क्योंकि भारत में बहुत सारा उत्पादन होता है ना, तो ये किसी दूसरे देश में हम भेज देते हैं। जबकि यहाँ लंबे रेशे वाले कपास का उत्पादन पर्याप्त नहीं होने के कारण, पर्याप्त का मतलब जितना हमें आवश्यकता है, जरूरत है, उतना उत्पादन नहीं होता है, तो इसके कारण हमें किसी दूसरे देश से मंगाना पड़ेगा ना, तो होने के कारण तो भारत ऐसे कपास का क्या करता है, आयात करता है, किसी दूसरे देश से मंगाता है अपना देश में। तो यहाँ पे ये वीडियो समाप्त होता है। डिस्क्रिप्शन में और भी वीडियोस के लिंक है, या नहीं तो इस तरह के वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे चैनल के Playlist में जाकर के देख सकते हैं। धन्यवाद।